दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों सीएचओ भर्ती परीक्षा राजस्थान हाईकोर्ट ने मांगा है जवाब। जी हां दोस्तों, आज हियरिंग हुई थी और इस हियरिंग में सीएचओ भर्ती परीक्षा चयन के मामले में यहां पर राजस्थान हाईकोर्ट ने जवाब मांग लिया है। पूरा अपडेट क्या है, मामला क्या है, समझाते हैं आसान भाषा में। सबसे पहले यहाँ पर देखिए फर्स्ट इंडिया न्यूज की जानकारी, सीएचओ भर्ती 2022 से जुड़ा हुआ ये मामला है और इसमें दोस्तों खेल कोटे में नियुक्ति से वंचित करने का मामला। तो यहाँ पर दोस्तों ये 2020 आना चाहिए था। खेल कोटे में नियुक्ति से वंचित करने का मामला राजस्थान हाईकोर्ट में आज हुई मामले की सुनवाई। जस्टिस सुदेश बंसल की जो अदालत में ये सुनवाई हुई है और अदालत ने राज्य सरकार सहित अन्य को नोटिस भी जारी किया है। तो आप लोग देख सकते हैं खेल कोटे में नियुक्ति से वंचित किया गया था संबंधित अभ्यर्थी को और उसके बाद ये राजस्थान हाईकोर्ट पहुंचे और राजस्थान हाईकोर्ट में सुनवाई के बाद जस्टिस सुदेश बंसल की अदालत ने राज्य सरकार को नोटिस जारी किया है। ये इस वक्त की जानकारी है और पूरी खबर आप लोगों की मोबाइल स्क्रीन पर ये रही। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं नोटिस जारी करके दो सप्ताह में ये जवाब मांगा गया है। मालपुरा निवासी मुनव्वर हसन और अन्य की याचिका पर ये आदेश दिए गए हैं। एडवोकेट लक्ष्मीकांत मालपुरा ने प्रार्थी पक्ष की पैरवी की है। तो आप लोग देख सकते हैं, देखिए 2022 सीएचओ भर्ती में तो अभी नियुक्तियां हुई नहीं है, वो तो पेपर लीक था और उस पर निर्णय भी बहुत जल्द आने वाला है। लेकिन ये 2020 से जुड़ा हुआ मामला है साथियों, ठीक है ना। और ये खेल कोटे में आप लोगों को पता है कि आठ लोगों को ज्वाइनिंग मिली है खेल कोटे के अंतर्गत। तो इनका खेल कोटे का जो सर्टिफिकेट है मे भी मान्य नहीं किया गया और इसी वजह से पहुंच गए राजस्थान हाई कोर्ट। और ऐसा खेल कोटे में या जो पीएच सर्टिफिकेट होते हैं उनमें ऐसी चीज़ें होती हैं कि लगभग फर्जी होते हैं। हालांकि मैं इनको नहीं कहूँगा कि इनका फर्जी था, सही था, लेकिन जिस भी तरीके से भर्ती एजेंसी जो है एनएचएम है उसने नहीं माना और ये राजस्थान हाई कोर्ट पहुँच गया। हाई कोर्ट ने नोटिस जारी जारी किया है और नोटिस जारी करने के बाद अब एनएचएम क्या जवाब देता है वो देखने वाली बात होगी। लेकिन ये सीएचओ भर्ती 2020 से जुड़ा हुआ मामला है, ठीक है ना। जो आठ लोगों की ज्वाइनिंग हुई थी और बाकी के जो पद हैं वो लगभग खाली रह गए हैं खेल कोटे के, तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक है ना। ये जानकारी थी खेल कोटे में जो पीएच सर्टिफिकेट होते हैं उसमें बहुत सारा फर्जीवाड़ा होता है। इस तरीके से ये जो डाइवोर्स के मामले होते हैं इनमें भी इस तरीके की चीज़ें की जाती हैं, नौकरियों के लिए तलाक ले लिए जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों, चलता रहता है। किसी भी तरीके से लोगों को सिर्फ नौकरी चाहिए और उस नौकरी के लिए किसी भी हद तक गुजरने के लिए लोग तैयार रहते हैं, ठीक है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने एलएसए भर्ती जो है यानी कि पशुधन सहायक भर्ती है उसमें 40 लोगों का चयन निरस्त किया है। आज की खबर बता रहा हूँ मैं आप लोगों को, 40 लोगों ने फर्जी पीएच सर्टिफिकेट लगाए थे। पीएच सर्टिफिकेट अर्थात दिव्यांग सर्टिफिकेट, विकलांग सर्टिफिकेट लगाए 40 लोगों ने फर्जी, कोई ने किसी का बनवा लिया, कोई ने किसी का बनवा लिया, जबकि एक्चुअल में वो विकलांगता नहीं रखते थे और नौकरियाँ लग गए पीएच कोटे के नाम पर। तो ये बहुत बड़ा खेल होता है, चाहे भर्तियाँ आप लोग मेरिट बेसिस पे करवा लीजिए, चाहे आप लोग परीक्षा से करवा लीजिए, लेकिन ये चीज़ें रुकने वाली नहीं है। फर्जी डिग्री, फर्जी सर्टिफिकेट, विशेषकर खेल कोटा, विशेषकर पीएच कोटा और विशेषकर तलाक कोटे में इस तरीके के खेल जो हैं खेले जाते रहे हैं और ये सच्चाई है, वास्तविकता है। तो दोस्तों ये सीएचओ भर्ती का मामला था और इसमें जवाब मांगा गया है। मालपुरा निवासी जो टोंक में है मालपुरा, वहाँ के थे मुनव्वर हसन और अन्य लोग थे और उनकी तरफ से उन्हीं के साइड के जो एडवोकेट हैं उन्होंने पैरवी की है। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप जानकारी हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।